श्रीलंका से 41 रनों की जीत के साथ भारत ने जो है एशिया कप 2023 के फाइनल के लिए जो है वो क्वालिफाई जो है वो कर चुकी है, क्योंकि भारतीय टीम का जो है रन रेट वो पहले से ही प्लस में था और दो मैचों में दो जीत के साथ जो है रन रेट और भी अच्छा हो गया है। रन रेट जो हो गया है प्लस 2.690 हो गया है। श्रीलंका की बात करें, दो मैच खेले हैं जिन्होंने एक मैच जीता है, एक मैच हारा है और रन रेट जो है इनका माइनस में चल रहा है zero point two double zero. Pakistan का रन रेट की बात करें तो पाकिस्तान का रन रेट जो है उससे भी ख़राब है, दो मैच में एक जीत एक हार और माइनस में इनका भी रन रेट है। यानी भारत जो है वो अपना फाइनल में पहुंच गई है, लेकिन श्रीलंका और पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल जो है बुरी तरह फंस गई है। अब श्रीलंका और पाकिस्तान में से एक टीम जो है वो फाइनल खेलेगी, जो भारतीय टीम के साथ जाएगी। अब चौदह तारीख को जो मैच होगा वो डू और डाई मैच होगा, क्योंकि भारत तो सेफ़ है, लेकिन पाकिस्तान और श्रीलंका के बीच में जो भी मैच जीतता है वो जो है वो भारत से जो है एशिया कप 2023 के लिए फाइनल में खेलेगा।